तो आ गए आप लोग। तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले कुछ ऐसे स्टेप्स के बारे में जो आपको अपनी Dancing से पहले फॉलो करने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस अभी के टाइम में इंडिया में एज वेल एज पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे डांसर है। उसमें से कुछ ऐसे डांसर है जो नॉर्मल डांसर होते हैं और कुछ ऐसे डांसर होते हैं जो बहुत अच्छे परफॉर्मर होते हैं। और गाइस आपने एक चीज़ और नोटिस की होगी कि कुछ ऐसे डांसर होते हैं जो अगर किसी कोरियोग्राफी को, किसी Dance style को अगर परफॉर्म करे तो उसे बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट करते हैं, या फिर उनकी कोरियोग्राफी, उनकी Dancing बहुत ज़्यादा क्विक और बहुत ज़्यादा कंप्लीट लगती है। और कुछ ऐसे भी डांसर होते हैं जो अगर सेम उसी Dance style को, सेम उसी परफॉर्मेंस को, इनफैक्ट सेम उसी स्टेप्स को करते हैं तो उनमें वो उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव या फिर उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं लगता है। तो गाइस इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीज़न है वो ये कि वो बस एक नॉर्मल डांसर होते हैं, वो बहुत अच्छे परफॉर्मर नहीं होते हैं। तो गाइस आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिसको अगर आपने रेगुलर बेसिस में अपने डांस प्रैक्टिस में फॉलो किया, अपने Dancing को स्टार्ट करने से फॉलो किया, तो आप एक नॉर्मल डांसर से एक बहुत अच्छे परफॉर्मर बन सकते हो। तो गाइस जो सबसे पहला पॉइंट है वो है लिसन म्यूजिक। सो गाइस अगर आपको एक अच्छा डांसर बनना है, एक अच्छा परफॉर्मर बनना है, तो आपको एक अच्छा लिसनर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप जितने अच्छे से म्यूजिक को सुनोगे, जितने अच्छे से म्यूजिक को समझोगे, आप उतने अच्छे से परफॉर्म कर पाओगे। और इसके पीछे ये रीज़न है, आप जब भी किसी म्यूजिक को सुनते हो तो आपका माइंड, आपका बॉडी दोनों एक्टिव हो जाता है। Then आप जब परफॉर्म करने जाते हो तो वो आपको एक क्विक रिस्पॉन्स देता है। सो गाइस आपको अपने Dancing को स्टार्ट करने से पहले हमेशा म्यूजिक सुनना चाहिए। इनफैक्ट आपको अपने इसे डेली लाइफ में ऐड करना चाहिए कि आप रोज़ म्यूजिक सुनोगे, आप इतने घंटे म्यूजिक सुनोगे। और गाइस जब हम बात करते हैं कि आप Dancing के कौन से जॉनर के म्यूजिक को सुनोगे, तो गाइस ये टोटली डिपेंड करता है कि आप Dancing के कौन से लेवल में हो। अगर आप किसी एक प्रॉपर Dance style को करते हो, आप किसी एक Dance style को सीख रहे हो, तो आपको उस Dance style के म्यूजिक को सुनना है। अगर आप पॉपिंग करते हो या फिर ब्रेकिंग करते हो या फिर हाउस करते हो तो आपको उस जॉनर के म्यूजिक को सुनना है। एज you know कि Dancing किसी म्यूजिक के थ्रू ही इवॉल्व होकर बना है, तो आपको जो Dance style आप सीख रहे हो आपको उस Dance style के म्यूजिक को सुनना है। और गाइस अगर आप एक ऑल स्टाइल डांसर हो या फिर आप Dancing सीख रहे हो, आप किसी की कोरियोग्राफी सीख रहे हो या फिर आप खुद से कोरियोग्राफी कर रहे हो, तो आप हर तरीके के गाने को सुनो, आप हर जॉनर के म्यूजिक को सुनो, या फिर आपको जिस पे कोरियोग्राफ करना है आप उस म्यूजिक को बहुत अच्छे से सुनो। सो गाइस आप हमेशा अपनी Dancing को स्टार्ट करने से पहले म्यूजिक को सुनो, उसे अच्छे से समझो और आपको जिस चीज़ पे फोकस करना है वो करना है उसके रिदम पे, उसके Beats पे और उसके tempo पे। तो इन चीज़ों को अगर आप अच्छे से समझना चाहते हो तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बना रखा है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और गाइस जो सेकंड पॉइंट है वो है do warm up. आपको अपनी Dancing को स्टार्ट करने से पहले हमेशा वार्म अप करना चाहिए। वार्म अप करने से आपके बॉडी पार्ट्स फ्री होते हैं और आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल होती है, और जो आपको लीड करता है एक अच्छा डांस परफॉर्मर बनाने के लिए। सो गाइस एक कंप्लीट वार्म अप में बेसिकली दो पार्ट्स होते हैं। पहला ये आपको कुछ ऐसे बॉडी मूवमेंट्स और एक्सरसाइज करने होते हैं जिससे आपके बॉडी का हर part top to toe free हो। और गाइस जो सेकंड पार्ट आता है वो ये कि आपको कुछ ऐसे स्टेप्स के कॉम्बो क्रिएट करने होते हैं और उसे परफॉर्म करने होते हैं जिससे आपके बॉडी का हर पार्ट पे वो इफेक्ट करे और आपका बॉडी का हर पार्ट फ्लेक्सिबल हो।
सो गाइस जब जब भी अपनी Dancing स्टार्ट करने जाओ तो उससे पहले वार्म अप करो। वार्म अप में आपको बेसिकली ये चीज़ करनी है, आपको कुछ ऐसे एक्सरसाइज करने हैं जिससे आपके बॉडी पार्ट्स फ्री हो और आपके बॉडी पार्ट्स फ्लेक्सिबल हो और आपने जो स्टेप्स का कॉम्बोज क्रिएट किया है उसे आप किसी रैंडम सॉन्ग को प्ले करो और उस पर ट्वेंटी मिनट्स परफॉर्म करो। ऐसा करने से आपकी बॉडी पार्ट्स फ्री हो गए और आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल होगी। और गाइस जो थर्ड और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है practice body control. So guys आपको अपनी Dancing को स्टार्ट करने से पहले हमेशा बॉडी कंट्रोल की प्रैक्टिस करनी चाहिए। I know बहुत से ऐसे डांसर होंगे जिन्हें ये पता नहीं होगा बॉडी कंट्रोल होता क्या है या फिर उन्होंने कभी बॉडी कंट्रोल की प्रैक्टिस नहीं की होगी, पर बिलीव मी यही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको एक अच्छा परफॉर्मर बनाता है। सो गाइज बॉडी कंट्रोल में आपको जो सबसे पहली चीज़ प्रैक्टिस करनी है वो आपको करना है एट क्लॉक। एट क्लॉक में बेसिकली आपको अपने दोनों हैंड को ऊपर करना है और अपने दोनों हैंड को टच करना है। देन आपको वन टू एट काउंट करना है और अपने दोनों हैंड को नीचे लाना है अपने थाइज के पास। आपको इस चीज़ पे फोकस करना है कि आप एट काउंट में अपने हैंड को नीचे ले आओ। और अगर आप इस चीज़ में सक्सेसफुल हो जाते हो, मतलब आप एग्जैक्ट एट काउंट में अपने दोनों हैंड को नीचे ले आते हो, तो गाइज मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपकी म्यूजिकलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी और आप कभी भी किसी भी परफॉर्मेंस में बीट को मिस नहीं करोगे। तो आपको सिंपली बस ये करना है, आपको दोनों हैंड को ऊपर करना है, वन टू एट काउंट करना है और दोनों हैंड को नीचे लाना है थाइज के पास एग्जैक्ट एट काउंट में। वर्ल्ड के जितने भी फेमस डांसर है जैसे Brian Puspos, Ian Eastwood, Scott Forsyth, वो लोग भी इस एट क्लॉक की प्रैक्टिस करते हैं। इसी वजह से उनकी Dancing इतनी ज़्यादा क्विक और कंप्लीट होती है। पर बहुत सारे ऐसे डांस कोरियोग्राफर और टीचर्स होते हैं या फिर डांसर होते हैं जो लोगों को ये चीज़ें नहीं बताते, ये नहीं सिखाते हैं। पर हमारे चैनल पर हम बात करते हैं रियल Dancing की, तो गाइस इसी बात पे इस वीडियो को लाइक कर दो। और गाइस आपको बॉडी कंट्रोल में जो दूसरी चीज़ प्रैक्टिस करनी है वो आपको करनी है, आपको किसी सॉन्ग को प्ले करना है, देन उस पर आपको अपने बॉडी के मूवमेंट्स करने हैं। आपको अपने बॉडी के हैंड, अपने लेग, अपने चेस्ट को यूज करना है और सॉन्ग के अकॉर्डिंग, उसके फ्लो के अकॉर्डिंग अपने बॉडी के मूवमेंट्स करना है। ऐसा करने से आपकी बॉडी लाइनिंग बहुत ज़्यादा क्लीन होगी और आपकी स्टेप्स बहुत कंप्लीट होंगे और आप एक अच्छे परफॉर्मर बन पाओगे। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, आपको इस वीडियो में मेरी मेहनत दिखी हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, नहीं तो डिसलाइक करें। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को चेक करो, इस पर बाकी के वीडियोज़ को देखो। अगर आपको वीडियोज़ पसंद आते हैं, इस चैनल का कॉन्टेंट पसंद आता है, तभी इस चैनल को सब्सक्राइब करो। तो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेहनत करते रहो, कीप Dancing, कीप स्ट्रोकिंग।
छोड़े सुन। क्या? इधर आ, इधर आ। एक काम है। क्या? इधर आ, इधर आ। छोड़े सुन। नहीं। छोड़े सुन। क्या? छोड़े सुन। नहीं। इधर आ, इधर आ, इधर आ।
Gucci और Nike सब।